हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं isp nashik यानी कि Indian security press Nashik road की तरफ से जो रिक्रूटमेंट निकल कर आई थी जूनियर टेक्नीशियन और वेलफेयर ऑफिसर के लिए, उसकी सीबीटी स्कोर कार्ड आउट हो चुकी है और प्रोविजनली जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनकी भी लिस्ट जारी कर दी गई है। तो आपको वो लिस्ट कैसे चेक करना है, कौन कौन से लोग इसमें सिलेक्शन ले चुके हैं, वो सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखिए, यहाँ पे सबसे पहले एक मिनट यहाँ पे आ जाते हैं, ठीक है। अब हम नोटिफिकेशन को चेक करने के लिए कैसे चेक करेंगे वो देख लीजिए। तो सबसे पहले आपको ना कोई भी गूगल ओपन कर लीजिएगा। गूगल ओपन करने से पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए ये उनतीस सात दो हज़ार तेईस को ये रिलीज़ की गई है, जिसमें यहाँ पे देखेंगे ये पंद्रह जुलाई 2023 for the post junior officer assistant का एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे परिणाम घोषित हो गए हैं और ये परिणाम में जिन जिन कैंडिडेट का नाम है वो देखिए यहाँ पे provisionally short listed candidate in UR general में जो सेलेक्टेड सिलेक्शन ले लिए हैं, साथ में यहाँ पे ओबीसी में जो सिलेक्शन लिए हैं, ईडब्ल्यूएस में, और भी यहाँ पे हम दिखा देते हैं। देखिए result of online examination conduct on fifteen July 2023, ठीक है, रखा गया था जूनियर असिस्टेंट के लिए और वेलफेयर ऑफिसर के लिए, सभी के लिए हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए ये पहले पीडीएफ आप लोगों को कैसे डाउनलोड करना है, आपको अपना रिजल्ट सीबीटी मार्क वगैरह कैसे चेक करना है और नाम कैसे चेक करना है वो हम देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले ना आप गूगल ओपन कर लीजिएगा। गूगल पे आपको टाइप करना है यहाँ पे S A R K double A R I सरकारी R E S U L T, ठीक है, यहाँ पे सरकारी में डबल ए है, ध्यान से रखिएगा, सी ओ डॉट इन, ठीक है, सरकारी रिजल्ट सी ओ डॉट इन, ये सर्च करिएगा गूगल पे। सर्च करेंगे यहाँ पे जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा ना, सरकारी रिजल्ट होम वाला, ठीक है, क्योंकि इसमें देखिए S A R K double A R I R E S U L T, क्योंकि SUCCESS CAREER की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें कोई दिक्कत आ गई, इसलिए सभी चीज़ें यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दी गई। तो आप यहाँ से आकर चेक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चेक कर ले रहा हूँ, यहाँ पे आप आ जाएंगे तो यहाँ देखिए आप नीचे की तरफ आएंगे ना तो रिजल्ट वाले सेक्शन में चले जाना है। इसको आप लोग अलाउ कर लीजिएगा, यहाँ से भी अलाउ कर लीजिएगा, कैंसिल कर लीजिएगा कि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। अब रिजल्ट में आएंगे ना, यहाँ पे देखिए I S P Nashik result out 2023, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे और भी डिटेल आप लोगों को खुलकर सामने आ जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे देखेंगे रिजल्ट तो आउट हो चुकी है, यहाँ पे बताया गया है कि कैसे रिजल्ट चेक करना है। यहाँ पे सभी आ, आ, लिंक आपको दे दिया गया है, जैसे check basic score list welfare officer के लिए, ठीक है, यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे प्रोविजनल सेलेक्टेड मेरिट लिस्ट जो निकला है वेलफेयर ऑफिसर और जूनियर टेक्नीशियन के लिए, वो आप लोग चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे list of provisionally merit short listed candidate for the post of junior Junior A O at B three level वो जारी कर दिया गया। फिर result and merit of ISP Nashik online examination conduct 15 July 2023 for the post of junior office assistant के लिए जारी किया गया। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बेसिक स्कोर लिस्ट में यहाँ पे चेक चेक करवा दे रहा हूँ। यहाँ पे जैसे ही करेंगे आपको डाउनलोड होने का ऑप्शन हो जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे ओपन करने के लिए बोलेगा, आप यहाँ से किसी भी पीडीएफ रीडर से आप लोग ओपन कर लीजिएगा। तो ये ओपन हो गया। चलिए हम दोबारा एक बार आप लोगों को ओपन करके दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे आप लोग गूगल पे आए, सर्च किए, यहाँ पे हमने स्कोर कार्ड को डाउनलोड किया, यहाँ से मैं इस पर क्लिक किया, यहाँ से मैं इसको क्या कर लूँगा, ओपन कर लूँगा। ऐसे ही ओपन कर लेना और आपको अब नाम कैसे चेक करना है वो चेक कर लीजिए कैसे करना है। देखिए तो ये मैंने खोल लिया। यहाँ पे सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो वेलफेयर ऑफिसर के लिए यहाँ पे आउट की गई है, ठीक है, इसको मैं काट दे रहा हूँ। हाँ देखिए welfare officer A A two level का यहाँ पे देखेंगे कितना कितना मार्क्स पाए गए हैं, डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दिखाया गया, मेल है कि फीमेल है वो भी दिखाया गया। यहाँ पे देखिए प्रोफेशनल नॉलेज से बहत्तर में कितने कितने लोग नंबर पाए हुए हैं वो है। यहाँ जनरल नॉलेज में बारह में पाँच पाँच ऐसे नंबर पाए हुए हैं लोग। इंग्लिश लैंग्वेज में बारह में चार, कोई दस, कोई नौ, कोई दो, कोई तीन ऐसे नंबर पाया हुआ है। फिर लॉजिकल रीजनिंग में चार, ग्यारह, बारह में से इतने नंबर पाए हुए हैं। क्वांटिटी एप्टीट्यूड में आउट ऑफ ट्वेल्व में चार, सात ऐसे नंबर पाए हुए हैं। टोटल की बात करें तो उनचास, तिहत्तर, इकतालीस, इकतालीस, तीस, चौंतीस, पचास, चौंसठ, सड़सठ और तिहत्तर नंबर पाए हुए हैं। तो ये सभी आप लोग चेक कर लेंगे। और देखिए फिर आपको वेबसाइट पे आ जाना है। ये तो अभी आपने वेलफेयर ऑफिसर के लिए चेक कर लिया, ठीक है। ऐसे ही अगर आप यहाँ पे देखेंगे provisional selected list merit list, इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा यहाँ पे, और इसको ओपन कर ले रहा हूँ मैं। चलिए यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है तो मैं इसको ओपन कर ले रहा हूँ, लिस्ट ऑफ प्रोविजनल। आपको भी ऐसे ही क्या करना है, ओपन कर लेना है ना। ये मैं ओपन कर लिया, ठीक है, आपके सामने है। देखिए यहाँ पे वेलफेयर ऑफिसर के लिए जिनका सिलेक्शन मिला हुआ है, देखेंगे this is the reference to the advertisement number zero one दो हज़ार तेईस date पंद्रह सात दो हज़ार तेईस whereby recruitment of various post was notified notify किया गया था। Subsequent the online examination was conduct on seventh October 2023 और सात अक्टूबर को भी ये कंडक्ट कराया गया था। As per the merit list of the candidate, candidate को मेरिट लिस्ट के हिसाब से the provisional result is the hereby notify, यहाँ पे नोटिफाई किया गया है प्रोविजनल रिजल्ट को। Hence the provisional result of the selected candidate post wise and category wise are as under. यहाँ पे पोस्ट वाइज और कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप लोगों को दिखाया गया है। जैसे पोस्ट वाइज में यहाँ पे वेलफेयर ऑफिसर में देखेंगे यहाँ पे रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर और केतन सुधीर दुपरा, ठीक है, मेल और तिहत्तर नंबर इनका है। ऐसे ही जूनियर टेक्नि जूनियर टेक्निकल टेक्नीशियन में टेक्निकल के लिए देखेंगे रोल नंबर, जैसे कि यहाँ पे पहले नंबर पे आकाश समानता है, इनको 118 दशमलव पाँच नंबर मिला हुआ है, ठीक है। ध्रुव को यहाँ पे 109 नंबर मिला हुआ है, सिलेक्शन पाए हैं। अगर मिनिमम नंबर चेक किया जाए यहाँ पे देखिए, तो ये कैटेगरी किसका है, तो ये जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी दोनों का मिक्स है। ये जनरल कैटेगरी वाला है ना, जनरल कैटेगरी में ये लोग कितना मिनिमम नंबर पे सिलेक्शन पाए हैं, नवासी दशमलव पाँच पे सिलेक्शन पाए हैं। ऐसे ही ओ ई डब्ल्यू एस में छियासी दशमलव पाँच पे सिलेक्शन पाए हैं, ठीक है। ऐसे ही ओबीसी में अगर देखेंगे तो ओबीसी में मिनिमम कट ऑफ जो गया है वो पचासी दशमलव पाँच गया हुआ है। ऐसे एस टी एस सी में देखेंगे तो इक्यासी नंबर गया हुआ है और एस टी में no S T candidate qualify for the post junior technic technician technical के लिए कोई क्वालिफाई नहीं हुआ है। ऐसे ही जूनियर टेक्नीशियन कंट्रोलर के लिए आप लोग देख सकते हैं, इसमें कितना नंबर मिनिमम गया हुआ है, तो इसमें भी सतासी गया हुआ है जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए पचासी दशमलव पाँच गया हुआ है। और यहाँ पे जूनियर टेक्निकल कंट्रोल में ओबीसी के लिए देखेंगे तो मिनिमम कट ऑफ जो गया हुआ है वो पचासी नंबर गया हुआ है। उसी प्रकार सी एस सी के लिए यहाँ पे मिनिमम कट ऑफ तिहत्तर गया है और एस टी के लिए तिहत्तर दशमलव पाँच गया है, ठीक है। अब जूनियर टेक्नीशियन स्टोर के लिए यहाँ देखेंगे कट ऑफ, तो यहाँ पे जो जनरल में मिनिमम कट ऑफ जो गया था वो छियानवे दशमलव पाँच गया हुआ है। ओबीसी का अगर बात करें इसमें तो ओबीसी का यहाँ देख लीजिए, ओबीसी जो है टोटल यहाँ पे ऊपर की तरफ है, देखिए यहाँ पे इक्यासी दशमलव पाँच गया हुआ है ओबीसी के लिए। और यहाँ पे फिर जूनियर टेक्नीशियन सीएसडी के लिए जनरल में सतासी दशमलव पाँच पे सिलेक्शन ले लिए हैं, अधिकतम निन्यानवे तक। देखेंगे कितना कम कम नंबर पे भी सिलेक्शन हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मशीनिस्ट टर्नर के लिए 127 नंबर पे, मशीनिस्ट ग्राइंडर के लिए एक सौ उनतीस दशमलव पाँच पे सिलेक्शन हुआ है, वेल्डर के लिए एक सौ अट्ठाईस दशमलव पाँच पे सिलेक्शन हुआ है, जूनियर टेक्नीशियन फिटर के लिए यहाँ पे देखेंगे तो 128 पे सिलेक्शन हुआ है, ओबीसी के लिए पचहत्तर दशमलव पाँच गया हुआ है, ठीक है, फिटर वालों में यहाँ पे फिटर जूनियर टेक्नीशियन। और एस एस सी का यहाँ काफ़ी चला गया, ओबीसी से ज़्यादा चला गया, अंठानवे दशमलव पाँच गया है। और टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल के लिए एक सौ, यहाँ पे 119 जनरल का है और ओबीसी के लिए 117 है। तो आप लोग अपना रिजल्ट में नाम देख लेंगे। अब कुछ यहाँ नोटिस दिया हुआ है वो चेक करेंगे। A separate communication will be given to the above provisional selected candidate on their registered email IDs for document verification. जितने भी ऊपर प्रोविजनली सेलेक्टेड कैंडिडेट का नाम है लिस्ट में, उनको रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भेजा जाएगा इंडिविजुअल, ठीक है, मतलब नोटिस भेजा जाएगा। फिर यहाँ पे बोला है the above said list is only provisional, यानी कि ऊपर जो भी कहा गया वो प्रोविजनल है, subject to candidate fulfilling the eligibility criteria prescribed for the above post and also subject to thorough verification of their identity with reference to the their photos, signature, handwriting etc on the application form, some admission certificate etc। यानी कि आपका वेरिफिकेशन होगा कि आपने जो भी ऊपर लिस्ट में सिलेक्टेड हैं उनसे आप लोगों को मिलाया जाएगा, यानी कि वेरिफिकेशन होगा आपकी आइडेंटिटी का, फोटो का, सिग्नेचर का, हैंड राइटिंग का, तभी आपको यहाँ पे सिलेक्शन माना जाएगा। If on verification is it found that any candidate does not fulfill, fulfill any of the eligibility criteria, he she will not be considered for the further selection appointment process। यानी कि बोला जा रहा है कि अगर कहीं पे भी आपका वेरिफिकेशन में कोई मिस्टेक होता है, कोई फुलफिल नहीं होती है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो आपको वहाँ से सिलेक्शन को क्या कर दीजिएगा, कंसाइडर नहीं किया जाएगा आपके सिलेक्शन को। The candidate of these candidate is provision subject to the their being found eligible in all aspect। यानी कि आपका जो प्रोविजनली सिलेक्शन है वो आपका सभी एलिजिबिलिटी है, एलिजिबल एस्पेक्ट में आपका वेरिफिकेशन में सही आना चाहिए, ठीक है। तो ये लिस्ट आप लोग डाउनलोड कर लेंगे जैसे मैंने बताया है। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।